आज हम इस वीडियो में fake loan अप्लाई कैसे करना है, देखिए जब अप्लाई जब गलती से कर लेते हो तो रिपेमेंट कैसे करना है, सभी इस वीडियो में बताऊंगा, जानकारी बताऊंगा। देखिए आपको अप्लाई करने तक और पैसे कितना मिलेगा और कितना टाइम में मिलेगा और कितने दिन के बाद रिपेमेंट करना है होगा आपको और कैसे करना होगा। हालांकि fake loan app से आप जब गलती से भी loan लेते हो रिपेमेंट कैसे करना है ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है। इस वीडियो में सारा डिटेल्स जानकारी दिखाऊंगा आपको, लाइव लाइव प्रूफ के साथ बताऊंगा। देखिए मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बताया था आपको, प्ले स्टोर में बहुत सारा fake loan app है, उससे आपको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। लेकिन आपको जान लेना है कि fake loan आपको किस लिए लेना है। एक चीज़ ध्यान रखना है क्योंकि आपको बहुत सारा गंदी गंदी फ़ोटो तो आप भेजेंगे जब रिपेमेंट नहीं करते हो। आपको ध्यान रखना है जो भी आपका डिटेल्स है, कंटैक्ट डिटेल्स है, उसको चेंज कर देना है। आपका रियल कंटैक्ट लिस्ट नहीं होना चाहिए क्योंकि उसमें बार बार आपको फ़ोन करते रहेंगे, मैसेज भी भेजते रहेंगे आपको, उन लोगों का व्हाट्सएप में भी आपका फ़ोटो भेजते रहेंगे गंदी फ़ोटो के साथ। इसलिए आपको ध्यान रखना, जब लेने चाहते हो जब fake loan से आपको डिटेल्स आपका डिलीट करना पड़ेगा, फेक आईडी बनाना पड़ेगा, फेक जो भी आपका कंटैक्ट डिटेल्स है फेक बनाना पड़ेगा। देखिए आपको बहुत सारा मैसेज आता होगा, आपको पचास हज़ार तीस हज़ार loan आपको मिल सकती है। आपको जैसे उसमें क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगी ये जो fake loan है। आपको कैसे पता चलेगी, देखिए मैं जैसे इसमें क्लिक किया, देखिए मुझे कैसी बी, अभी कुछ अलग अलग नाम चेंज होता रहता है, fake loan का कुछ गारंटी नहीं है, लेकिन सात दिन वाला loan app है। अब इसको जैसे ओपन करोगे आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन डिटेल्स कैसे पता चलेगी, देखिए आपको सब कुछ डिटेल्स चेक करना है कैसे। देखिए आपको जैसे ओपन करेंगे आपको उसमें पॉलिसी पॉलिसी सब कुछ आएगा, या लोकेशन ऑलवेज कर देना है, आपका जो भी डिटेल्स है फ़ोन का डिटेल्स सब कुछ यहाँ ले लेंगे इन लोग, ऑलवेज कर देना है। ऑलवेज करने के बाद यहाँ देखिए पचास हज़ार का loan अप्रूवल दिखा रहा है, लेकिन पचास हज़ार कोई fake loan नहीं देता है। आपको कैसे पता चलेगा, देखिए आपको अकाउंट में जाना है, जो भी आपका यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स होता है, जो ऐप का जो भी नंबर होता है, ये इंडिया का नंबर नहीं होगा, आउट ऑफ कंट्री का होगा, पता चल जाएगा आपको fake loan app है। ठीक है, इसको लॉगिन करना बहुत आसान है, आपका फ़ोन नंबर डालना है, ठीक है, इसमें ओ टी पी आएगा, ओ टी पी फिल करेंगे तो आपको लॉगिन हो जाएगा। देखिए आप जब fake loan से loan लेना चाहते हो तो मेरे एक चीज़ ध्यान रखना है, आपका फ़ोन में ज़्यादा सर आपका खुद का फ़ोटो नहीं होना चाहिए, आपका दूसरे में आपका जो भी फ़ोन नंबर है वो फ़ोन नंबर को हमेशा के लिए डिलीट करके दूसरा नंबर कुछ ऐड कर सकते हो। ऐसा नहीं फ़ोन नंबर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं, आपको फ़ोन नंबर ऐड करना है, सब अलग अलग नंबर से होना चाहिए, क्योंकि कोई फैमिली नंबर कुछ भी ऐड नहीं होना चाहिए, क्योंकि फैमिली में मैसेज जाएगा, व्हाट्सएप में मैसेज जाएगा, आपको इरिटेट करेंगे बहुत सारा। देखिए इसमें जैसे ओ टी पी आएगा, ओ टी पी लॉगिन हो जाएगा, लॉगिन होने के बाद अप्लाई loan में जैसे क्लिक करेंगे, बहुत सिंपल सा प्रोसेस है हमेशा के लिए। देखिए इसमें आपको जैसे के वाई सी करना है, आपका सेल्फी एक फ़ोटो डालना है, सेल्फी आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, डिटेल्स देना है। देखिए आपका खुद का Aadhaar card, PAN card details डाल देते हो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा उसमें, आपको कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये सिबिल में इन्फेक्ट नहीं होता है। कोई भी सिबिल मतलब कोई भी पुलिस केस नहीं होगा, फ्रॉड केस नहीं होगा, लेकिन आपको व्हाट्सअप और जो भी फ़ोन नंबर है उसी में ही आपको परेशान करते हैं, बाद ही कुछ नहीं है। मैं एजेंट के साथ भी बात किया हूँ, जो एजेंट इसमें लोग फ़ोन करते हैं उन लोग के पास डाटा एक दिन के लिए आता है, मतलब आज सुबह उनके पास डाटा आया, जिन लोगों का loan अप्लाई किए हैं उन लोगों को फ़ोन करना है और परेशान करना है, व्हाट्सअप में गंदी गंदी फ़ोटो देना है। हालांकि दूसरे दिन वो फ़ोटो वो अपने आप उन कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट होती है एजेंट के पास, और एजेंट भी आपको कहता है जब पेमेंट कर सकते हो करो, नहीं करना है तो और बच सकते हो तो बचो, क्योंकि आपको खाली व्हाट्सअप और गंदी गंदी फ़ोटो में मैसेज में इतना ही आपको देते रहेंगे। और जो भी आपका पैन कार्ड डिटेल्स है आपको व्हाट्सअप में भेजेंगे और कहीं नहीं भेज सकते, आपको खुद के व्हाट्सअप में PAN card photo, Aadhaar card photo और जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है इतना भेज के आपको परेशान करेंगे, क्योंकि हम लोग सबको आपका जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है सबको आपको फ़ोटो भेजेंगे और नंगी नंगी फ़ोटो भेज सकते हैं। इस तरह से परेशानी करेंगे। देखिए जैसे आपने डिटेल्स उसमें क्लिक किया, आपको बेसिक डिटेल्स डालना है और आपका जो भी बैंक अकाउंट में जिससे पैसे आएगा उसको बेसिक डिटेल जैसे डालेंगे आपको बहुत सारा ऑफर आएगा। कहीं कोई किसी किसी ऐप में, फेक ऐप में आपको ऑफर नहीं दिखेगा। आपको जैसे बैंक डिटेल्स डालोगे तो आपको डायरेक्टली उन्नीस सौ बीस रुपये आपको मिल जाएगा। यहाँ दिखा रहा है तीन हज़ार दो सौ आपको loan अप्रूवल मिला है, लेकिन आपको उन्नीस सौ बीस रुपये आपको बैंक अकाउंट में मिलेगी। और मिलने के बाद आपको सात दिन के बाद पेमेंट करना है तीन हज़ार दो सौ पैसे डबल। उन्नीस सौ रुपये आपको बैंक अकाउंट में मिलेगी, आपको तीन हज़ार दो सौ रुपये आपको पेमेंट करना पड़ेगा, वो भी सात दिन के अंदर। देखिए बहुत केसेस में आपको खाली जैसे ही आपने बैंक डिटेल्स यूपीआई आईडी डाला, आपको आप बहुत सारा ऐप में आप देखोगे अप्रूवल मिलेगी दस हज़ार या बीस हज़ार, अब उससे कितना लेना चाहते हो, इसमें ऐसा नहीं है, आपको डायरेक्टली उन्नीस सौ रुपये आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी और आपको सात दिन के बाद पेमेंट करना पड़ेगा। हालांकि आपको देखिए पाँच दिन के बाद आप उन लोग मैसेज करना चालू कर देंगे स्टार्टिंग पाँच दिन के बाद, और कॉल छः दिन के बाद व्हाट्सएप में मैसेज आ जाएगा आपको रिपेमेंट करने का टाइम हो गया है, रिपेमेंट कर लीजिए। देखिए और जब ये ऐप डिलीट कर देते हो तो प्ले स्टोर में मिलेगी नहीं, क्योंकि fake loan app है ये, हमेशा के लिए प्ले स्टोर में हटती है, फिर दूसरी नाम से आती है, आपको मैसेज आएगा। ठीक है, देखिए इस तरह से मैसेज आएगा, मैसेज में वहाँ रिपेमेंट का ऑप्शन दिखाया होगा, इस तरह से आपको लिंक में क्लिक करना है। जब रिपेमेंट करना चाहते हो, जब आप गलती से loan ले चुके हो, रिपेमेंट करना चाहते हो, बहुत परेशान हो चुके हो, रिपेमेंट उसी लिंक में करना है जिस लिंक में आपका मैसेज आया होगा। ठीक है, उसमें लिंक में जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज खुलेगा, आपको रिपेमेंट करना है। और जो देखिए फ़ोनपे में रिपेमेंट जब करते हो, इसका जो नीचे लिखा है UPI, UPI refresh ID number, उसको रखना है। अब चाहे तो स्क्रीनशॉट रख सकते हो जो भी पेमेंट आपने किया हो। अब मान लो कि आपने लिंक को जैसे क्लिक किया, आपको पाँच या दस मिनट के अंदर रिपेमेंट करके उसको सबमिट करना है, क्योंकि उसमें भी आपको चेंज होता रहता है। ये फ्रॉड ऐप है ना, मतलब दस मिनट का तो ये ऐप चेंज हो जाता है। देखिए यहाँ जो लिखा है यूपीआई, इसमें नंबर पे आईसीसी जो लास्ट लिखा है इसमें आपको कॉपी करना है। फ़ोन पे या पेटीएम जिसमें जाना है उसको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट में आपको देखिए नीचे लिखा है यूटीआर, आपको यूपीआई वहाँ पर आपको सबमिट करेंगे, तभी जाके आपका लोन पे क्लोज हो जाएगा, कोई भी आपको फ़ोन नहीं करेगा। ये चीज़ ध्यान रखना। आपने इसमें आपको कॉपी किया, यूपीआई पेमेंट कर दिया, बोले कि आपने पेमेंट कर दिया, लेकिन ऐसा गलती मत कीजिए। आपको यहाँ पर नीचे जो लिखा है बारह नंबर का डिजिटल, उसमें आपको कॉपी करके पेस्ट करेंगे, तभी जाके आपको फ़ोन कभी भी नहीं आएगा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप जब पेमेंट करना चाहते हो, हालांकि कोई पेमेंट तो करता नहीं, लेकिन जिन लोग परेशान हो जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं, पेमेंट कर देना चाहते हैं, तो पेमेंट इस तरह से कीजिए। जो भी आपका लिंक दिया होगा व्हाट्सएप में, जो भी आपका मैसेज आता होगा जिस लिंक में आपको पेमेंट करना है उसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने का तो इसमें यूपीआई आईडी बना होकर आया होगा, अलग अलग, हमेशा अलग अलग होता है, पंद्रह मिनट बाद फिर से अलग होता है। उसको कॉपी कर लेना है, फ़ोन पे या पेटीएम में जाना है, उसको पेमेंट उसी तरह से करना है जिस तरह से उसने मेथड दिया होगा। तीन हज़ार जितना आपको पेमेंट करना है, करने के बाद आपको यूपीआई बारह नंबर का नीचे होगा, उसको स्क्रीनशॉट को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद उसी ऐप में आना है, आपको ये ऐप को मिनिमाइज करके रखना है, मतलब क्लोज नहीं करना है। फिर से उसी ऐप को जाना है, वहाँ पे नीचे उसको पेस्ट करना है और सबमिट में क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखिए दूसरे दिन से कॉल कभी नहीं आएगा। और इसमें देखिए आपको loan क्लोज हो जाने के बाद कुछ गारंटी भी नहीं है, लेकिन अब मैंने से क्लोज किया हूँ, मुझे कॉल नहीं आया था, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि आपका जब गलती से loan लेते हो तो इसी तरह से पेमेंट करना है। जब मान लो कि आपने फेक डिटेल्स आपने बनाया हो, कॉन्टैक्ट डिटेल्स बनाया, जो भी आपका फेक डिटेल्स है, आप नहीं भी करते हो तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि दो पाँच दिन या दस दिन तक मैसेज इस तरह से आएगा, आपको परेशानी करेंगे, उसके बाद आपको फ्री हो सकते हो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो सकता है। तो इसी तरह से fake loan app से loan ले सकते हो। हालांकि इसी तरह से डिटेल्स कंप्लीट करना है तभी जाकर loan लेना है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for waching.